नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको INDIAHINDILIVE में। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं CPP के बारे में, जो कि India card protection क्या है, जो India card protection में आप सबको लाभ क्या होगा, मैं फाइनली आपको इस वीडियो में बात करने वाला हूँ। तो गाइस अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, आने वाला बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि मिलता रहेगा आपको नया नया वीडियो का अपडेट। सबसे पहले तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। चलो गाइस शुरू करते हैं। तो गाइस मैं आपको बता दूं कि CPP क्या है, CPP से आपको क्या फायदा मिलेगा और क्या नुकसान होगा। गाइस मैं बता दूं नुकसान के अगर हम लोग देखें तो आप सबको सोलह सौ निन्यानवे रुपया भरना पड़ता है CPP प्लान एक्टिवेट करने के लिए। CPP ये है कि अगर आपके पास Debit card या Credit card अगर आप कहीं गुम हो जाता है या चोरी हो जाता है तो आपका CPP India card protection आप सबको पूरे जितना भी आपका कार्ड में बैलेंस रहेगा और वो कार्ड का जितना भी अगर कोई चोरी कर लिया उस पैसा या कोई शॉपिंग कर लिया तो उसका भरपाई पूरे CPP India card protection करेगा, जो कि यह भारत सरकार के द्वारा जारी किया गया है। फाइनली ये सबसे पहले जो कार्ड India card protection ने चालू किया है वो है एस बी आई ने चालू किया है। अगर आप सब CPP प्लान एक्टिवेट करते हैं अपने कार्ड के ऊपर तो आप सबको सोलह सौ निन्यानवे रुपया लिया जाएगा, यानी टोटल सत्रह सौ आपको पे करना पड़ेगा एक साल के लिए। अगर एक साल में अगर आप सबका कार्ड कहीं गुम हो गया या चोरी हो गया तो आप सबको CPP के तरफ से आप सबका कार्ड का पूरे भुगतान किया जाएगा। इसके अलावा अगर आप सब कहीं होटल में रुके हुए हैं या कहीं फ्लाइट में जा रहे हैं तो उसका भी खर्चा CPP उठाएगा। चाहे होटल में आपका बिल पे एक लाख तक का जो रहेगा तो एक लाख तक CPP प्रोवाइड करेगा आप सबको। CPP के अंतर्गत अगर ये, ये सब भी आता है, अगर आप कार्ड के चाहते हैं इंस्टेंट में ब्लॉक करवाना तो सिर्फ आप सबको एक एस एम एस करना पड़ेगा और आपके नाम पे जितना भी कार्ड है, Credit card और Debit card, वो इंस्टेंट ब्लॉक कर दिया जाएगा। इसके अंतर्गत और भी मैं बता दूं कि CPP के अंतर्गत जो आता है Credit card Debit card के अलावा अगर आप सब कहीं इंटरनेशनल के जा, जा रहे हैं और उस समय अगर आपका पासपोर्ट या वीजा कहीं गुम हो जाता है तो उसका भी वेरीफाई CPP करता है, जिसके अंतर्गत आपका जो भी डेढ़ लाख तक का भरपाई आपका CPP करेगा, जो कि आप होटल में रुक रहे हैं या फ्लाइट के समय अगर कुछ एक्सीडेंट ऐसा हो गया, ऐसी कार्ड चोरी हो गया या कोई कहीं गुम हो गया तो इस समय आपका CPP आपका पूरे जो भी रहेगा बिल पे करेगा, जो कि एक लाख तक मान्य है। CPP के जो दावा है वो बोला जा रहा है कि आप सबको हम एक लाख तक जो भी नुकसान रहेगा वो हम पे करेंगे। तो गाइस फाइनली अगर आप सबके पास एसबीआई एसबीआई का क्रेडिट कार्ड है या अदरवाइज कोई भी क्रेडिट कार्ड है, कोई भी बैंक का, एसबीआई हो या आईसीआईसीआई हो या एचडीएफसी हो या सिटी बैंक हो, तो अगर आप सब चाहते हैं कि इस तरह का अगर हम सबके साथ नुकसान हो सकता है तो आप सब देख सकते हैं कि मैं एक चालू किया था CPP, जो कि हमको सोलह सौ निन्यानवे रुपया कटा था।
तो अगर आप सब चाहते हैं कि मैं भी CPP प्लान एक्टिवेट करूं तो आप सबको क्या करना पड़ेगा, डायरेक्ट आपको कस्टमर केयर से बात करना पड़ता है और जब कस्टमर केयर से आप बात करेंगे तो बोल दिया जाएगा कि हाँ ठीक है, आपका जो CPP प्रोसेस है वो रनिंग हो चुका है, यानी एक्टिवेट किया जाएगा। चौदह दिन का टाइम लेता है, चौदह दिन के अंदर आपका जो CPP प्रोसेस में चला जाएगा और चौदह दिन के बाद जो एक्टिवेट हो जाएगा। ओके, आपको मेल के थ्रू आपका जो जो भी पेपर रहेगा वो मेल के थ्रू आपको मेल पे भेज दिया जाएगा। अगर अदरवाइज आप चाहते हैं कि नहीं हमको एड्रेस पे चाहिए पेपर CPP का, तो आपका एड्रेस पे भी CPP का पूरे फाइल आपके एड्रेस पे भेज दिया जाएगा अगर चाहते हैं तो। अदरवाइज नहीं तो आप मेल पे भी CPP का जो पूरा पेपर है वो आप ले ले सकते हैं, जो कि आपका पीडीएफ फाइल में आपका सेंड करके दे दिया जाता है। गाइस इसके अंतर्गत अगर आप सब सोचते हैं कि इसमें नुकसान क्या होगा, तो गाइस यही नुकसान होता है कि अगर हम सबका कार्ड अगर ऐसा नहीं हुआ तो आप सबका सोलह सौ निन्यानवे रुपया आप सबका चूना लगेगा, क्योंकि ऐसा होता नहीं है। अगर आप सबको लग रहा है कि नहीं ऐसा हो जाए तो आप सब चाहते हैं करवाने के लिए CPP एक्टिवेट अपने कार्ड के ऊपर, तो आपसे एक्टिवेट करवा सकते हैं। इसका फायदा आप सबको मैं फुल इस वीडियो में बता दिया कि क्या आप सबका फायदा होगा और क्या नुकसान होगा, जो कि पूरे डेढ़ लाख तक अगर आप सब कहीं होटल में रुके हैं या कहीं फ्लाइट में जा रहे हैं तो आप सबको मैं बता दूं कि डेढ़ लाख तक का आपका सपोर्ट करेगा India card protection, जो कि CPP के अंतर्गत आता है। उसके बाद आप सबका जो भी अगर आप शॉपिंग किए हैं उस टाइम पे जो आप ही शॉपिंग किए या अदरवाइज कोई भी आपका चोरी से कर लिया है शॉपिंग, उसका भी भरपाई आपका सिर्फ CPP ही करेगा। तो आप सब अगर चाहते हैं कोई भी कार्ड पे CPP एप्लीकेशन यानी सिस्टम को एक्टिवेट करवाना, तो आप सब अपने कस्टमर केयर जो भी बैंक है आपका पास, वो बैंक कस्टमर को कॉल कीजिए और फाइनली आप CPP का जो है प्रोसेस फाइनली एक्टिवेट करवा लीजिए। तो आप सबका जो ये फैसिलिटी है एक्टिवेट आप सबके कार्ड पे हो जाएगा। I hope आप सबको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो का लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए आए हैं तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।